अपार रहे है सी थर्मोडानेमिक्स ते अपाने कंप्लीट कीता सी फॉर्स्ट लॉफ थर्मोडानेमिक्स ते नाली अपा उस दिन नुमेरिकल्स भी कर चुके हैं ठीक है ना जिनना भी पोर्शन अपाने कवर कीता है हुन तक सो हुन अज अपाने बेसिकली अपना फोकस है बचे अन सेकेंड लॉफ थर्मोडानेमिक्स अगर आपने को लेक्चर तो बार टाइम बचेगा मलों सेकेंड लॉफ थर्ड लॉफ भी स्टार्ट करदांगे बट फिलहाल अपाने एक बार सेकेंड लॉफ थर्मोडानेमिक्स त आज ज़ी टर्मिनोलजी अपा एदे थू इंट्रोड्यूस करांगे धाट इस कॉल्ड एंट्रॉपी ठीक है ना तब अच्छे हुन दिखो फिर्स्ट अफ अल सेकंड लॉफ थर्मोडानमिक्स के अंदा की है पर ना फिर्स्ट लॉफ ने की क्या सी कि energy can neither be created nor destroyed it can only be converted from one form to another form ठीक है हुन सेकंड लॉफ की कह रहे है सेकंड लॉफ कह रहे है कि बेशक अपा एक form of energy नूँ दूसरी form of energy दे विच convert कर दिनने है ठीक है ना बट वो 100% convert नहीं हुन दी ठीक है ना किते ना किते कुछ ना कुछ wastage involved हैगी ही है ठीक है ना सो हुन देखो जेड़ा first point सो आपने notes नूँ open करो आपेज नुमबर 12 जे सेकंड लॉफ थर्मडायमिक्स दा फर्स पॉइंट देखो मतला basically ये सारे पॉइंट जेड़े होंगे इस सारे पॉइंट एसे दे आले द्वाले होंगे कि एक ता तुसी 100% convert नहीं कर सकते दूसरा entropy है पहला ता मैं सुनों चलो यही दासना कि what do you mean by entropy देखो entropy हुन दिया है degree of degree of randomness या जिसनों आप बोल देया है freeness freedom ठीक है ना degree of freedom हुन दुसी एही मान के चलो कि let it be कि दिखो आएक solid है ठीक है ना let it be आएक solid है मैं इसनों heat देखे liquid देविच convert करता यहां कहलो liquid नूं gas चे convert करी गयाता हना ता solid देज दो particles थोड़ा बहुत move करन लागे liquid बनके ता यानि कि ओधी एड़ी energy सी जड़ी आपा energy रती है in the form of heat ओ kinetic energy is convert होगी पर कुछ ना कुछ heat है जड़ी ओ जड़ी यहां इन दियां आपस दियां forces है उनना नू breakdown करन देविच utilize हो जोगी ता जड़ो जड़ी heat breakdown करन ची utilize होगी बच्चे ओ थोड़ी आपानो मिलोगी है ओ थोड़ी molecule देविच करने टेक energy देविच होगी है ना को गय होता forces नो breakdown करन ची यूज होगी और नो free करन ची यूज होगी and that is known as oh entropy ले यूज होगी entropy ची convert होगी है so that is called degree of freeness, randomness या entropy ठीक है so हुम first point पड़ो page number 12 ते second law of thermodynamics देंडर it says it is impossible to convert heat completely into equivalent amount of work without producing some change elsewhere so ही point आ देखो कि कदे भी ये possible नहीं है कि तुसी पूरी-दी-पूरी heat नू या energy नूँ equivalent amount of energy या work देविच convert कर सकों number two all natural and spontaneous processes take place in one direction only and are thermodynamically irreversible ठीक है so second point हो की कह रहे नहीं कि सारे नहीं सरी नेचरल ते spontaneous processes irreversible हों दियाने वह आपनू वैसे भी पता है पहलना भी discuss कर चुके हैं कि जेडिया reversible reactions है वह आपनू real life देखनू नहीं मिल दिया third point heat cannot pass by itself from colder to hotter body बिलकुल यह भी आपनू बता है कि जेडि heat हो cold तो hot body देविच pass नहीं हो सकदी number four it is impossible to construct a machine that is able to convey heat by a cyclic process process missing है तुसी add कर लियो by a cyclic process from colder older नहीं है colder from colder to hotter body unless work is done on the machine by some outside agency बिलकुल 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 clear है था third ते fourth point दोनो same है कि कदे भी जडी heat है मतलब यह एक common sense वाली गल है कि कदे भी जडी heat है ओ cold to hot body नहीं जा सकदी it'll be from hot to cold body in natural and irreversible processes the entropy increases बिलकुल कोई भी natural यह irreversible process होगी spontaneous process होगी बचे fifth point चंगी तरह tick कर लो important लिख लो अपनों अगे use होगा अपनी further पड़ाई दे विच कि कोई भी जडी natural end अपने आप होन वाली process है irreversible process है spontaneous process है उस दे विच entropy जडी हगी है randomness जडी हगी है वो हमेशा increase करोगी यह getting a point अपने दे विच भी देखो अपने लिखी है यह दे विच भी देखो randomness increase कर रही है now entropy दी definition mentioned है it is a measure of disorder or randomness of a system greater is the randomness greater is the entropy विलकुल ठीक है न जिननी randomness freeness जड़ा होएगी उननी entropy भी जड़ा होएगी because उस दी definition ही है अपने देखो entropy नो लिखे ही की है degree of randomness, freeness freedom etc now फिर अपने को कुछ factors दे रहेने हो कि entropy केड़े केड़े factors दे उपर depend कर दी है first factor is temperature so एक simple ज़ा फंड है जिनना temperature जड़ा होएगा उन्ही molecules दी kinetic energy वद होगी उन्ही movement वदेगी so degree of freeness या randomness वदी जाएगी so इसी करके solids यहो energy gain करके थोड़े free हो जनगे gases वाले बिल्कुली free हो जनदे है so gases दी entropy सब तो जाएगा third third point decomposition जदो कोई चीज decompose कर दी है तो उदे छोटे particles बन जनदे जदो छोटे particles बन दे है तो again randomness वर जन दी है और इस दी classical example is calcium carbonate the breakdown होना into calcium oxide and CO2 तो देखो रदे हुने दे विच एक product gas बन गया तर natural है gas दी randomness जाद है हाँ अगर देखो वैसी सुन लो ते आननल कि अगर CO2 भी solid हुनदा फेर कोई फरक नी सी कोगी a b solid a b solid a b solid किसे दी कोई randomness नी हैगी ता हुने थे एक product gaseous बन गया तर अगर के randomness इंक्रीज हो जोगी ठीक है ना and similarly dissolution dissociation and dissolution so जिदा तुसी किसे चीज नो पानी दे विच डिजॉल करोंगे और आईंस दे विच ब्रेकडाउन हो जुगा ठीक है ना जिदो ब्रेकडाउन हो जुगा ता अगेन उसती water दे विच आईंस movement will increase तो जिदो movement will increase बचे तो अफकोर्स randomness, entropy, freeness दे विल increase स्वाई खुब दन ठीक है समझा आ गया now हुन अपने कोल again the term is change in entropy during the process entropy के में change हुंदी है तब बच्चे पहला देखो entropy दरड़ा symbol हुंदा है that is s ठीक है entropy the symbol is s ते change in entropy the formula is delta s ठीक है मैंसलों दोनों forms दस्टूंगा कि chemistry the form and physics the form अपा entropy change के में लिख दे हैं so अगर आपने को लिए process है a plus b gives you c plus d तो हुम ही chemistry the form delta s की रे बराबर है delta s is equal to entropy of products minus entropy of reactants ठीक है ना उसे तरीके नल same way नल जिद्धा आपा पहला लिख दे सी delta h दा formula उद्धा ही delta s दा formula entropy of products minus entropy of reactants यह अपा के में लिखांगे की entropy of c plus entropy of d minus entropy of a plus entropy of b ठीक है ना और अगर हुना आपा physics दी form जी लिखिये ठीक है ना ता जेडी entropy हुन दी है that is heat absorbed by the system upon जिस temperature ते heat absorbed हो रही है temperature at which heat is absorbed clear so this is called change in entropy और इस दा formula होगा q upon t ठीक है ना q upon t कि किन्नी heat उसने अब्जॉब किती है और किन्नी temperature ते एब्जॉब किती है ठीक है ना किन्नी heat absorbed किती है ते किन्नी temperature ते एब्जॉब किती है clear जिद्धा की like for example अगर आपनों आनदा है entropy of fusion calculate करना ठीक है ना entropy of fusion suppose आपनों आनदा है कि entropy of fusion fusion की हुनदा है जिदो कोई solid liquid stage पहुंच दा है हाना let it be थोड़े कोल ice cube है this is an ice cube ठीक है तुसी इसनों कुछ amount of heat इसने absorb किती ते की बन गया liquid water बन गया ठीक है ना now इसने विच delta S किनना आएगा जिनने heat उसने absorb किती अपन 273 इस 273 कितो हुया melting point of water melting point of ice किनना हुंदा है zero degree centigrade ता पर zero degree नू Kelvin दे विच पुट करता so इसनों मैं लिखूंगा यानि की delta H of fusion of water upon या किसी भी liquid दा हना upon उस दा melting point clear ठीक है ना water melt किते करूगा zero degree centigrade ती करूगा ता melting point ना divide करता जिद्दा कि अपन है थे इसनो 273 नाल divide किता है ठीक है ना similarly रजे अगर आपनों आजन्दी है entropy calculate करो of vaporization ठीक है ना entropy of vaporization अच्छा एभी त्यान रख रखना है जिम्हें अपने ice नो मेल्ट कीता है ता आपका किन्नी ice लमांगे एक मोल दे ब्राबर यानिकी 18 ग्राम्स हना तो एदे ही हुन अपने कोल water है अपा water नो क्यों amount of heat देती ठीक है तो convert हो गया into vapors ठीक है ना तो हुन अपने कोल entropy change किन्ना आएगा कि किन्नी heat आप देती है अपन 373 Kelvin जेड़ा कि किया water दा boiling point ठीक है ना तो किसी भी liquid दी delta S of vaporization किन्नी आएगी delta H एथे आज़ुगा vaporization ठीक है ना कि उसनो किन्नी इन थेलपी चाहिए दिया vaporize करन ली एक मोल नो अपन उस दा boiling point आज़ुगा रदे ठीक है ना अपन लिखांगे अपन उस दा boiling point so that will be the entropy of the change in entropy during the process clear I hope ठीक है done I hope समझा आगया now होन अगर अपन गल करिये कि entropy दे units की होंगे बचे entropy दा formula की है Q upon temperature तक क्यू हुंदा है बचे Joules so Joules पर Kelvin is the temperature यह SI units दे विचागे MKS units ते जे तुसी CGS units चेक करोंगे ते जूल दा की हुंदा है बचे CGS unit I think calories हना तो आपा लिखांगे calories पर Kelvin ते यह फिर आपा एक होर unit के दा हुंदा हुंदा वोर्क दा अर्ग्स हना अपा अर्ग दे विच भी लिख सकदे है ठीक है ना ते अथे आपा अर्ग पर Kelvin भी लिख सकदे है तेम्परेचर अपा हमेशा Kelvin दे विच ही लनने हा clear ठीक है So this is about entropy ठीक है हे इंपोर्टेंट है बचे यह उपर आपनू questions आनगे ठीक है ना एन बिल्कुल easy है मरला important as well as easy ठीक है ना Now So होना पा एक topic cover करना है कि जदों कोई system देखो बच्चे हूं त्यान नल हूं suppose अहां एक ice cube है अगर मैं इस ice cube में थे राख दमा तो of course कुछ देर बाद एकी हो जुगा melt एरा मतलब एदेकुल heat कितों मिल रही है surroundings तो ठीक है ना surroundings तो heat मिल रही है ना इसनू ठीक है surroundings तो heat के डी conditions मिलेगी कि suppose इस दा आवदा temperature T1 है तो surroundings दा T2 है ठीक है तो natural है कि T2 is greater than T1 फिर ही मिलोगी ना इसनू heat ठीक है ना अदरवाइस तो heat मिलनी हो ही नी सो अपने system ते surroundings दा relation करना spontane entropy दे regarding ठीक है ना सो रेखो पहला केस इस दे अंडर जदो अपना system की होएगा बिल्कुल isolated ठीक है तो सी बिल्कुल isolate करता system नो ठीक है ना मेरी गाल समयगे ना अपने कुल अपने system नो बिल्कुल isolate करता ता हुन एथे की होगा ना ता देखो बच्चे system isolated system केडा सीगा अपना जी देविट system ते surroundings दे विचकार ना ता कोई heat दा exchange होंदा है और ना ही कोई matter दा exchange होंदा है ठीक है ना ता एक चीज़ पहला तो सी ये formula अपने एथे की use करना है ये बले cases जो दो आपा system ते surrounding दोना नों लाके चलनांगे ता delta s total is equal to delta s of the system plus delta s of the sorry delta s of the surrounding total entropy change is equal to entropy change of the system plus entropy change of the surroundings ताहूं देखो जिदो अपने कोई delta जेडा अपना system है वो isolated system है ता ना अपने कोई मास exchange हो रहे है ता ना ही अपने कोई energy exchange हो रही है between the system and the surroundings ता अपने कोई जेडी delta s दी value है ठीक है जेडी delta s दी value है जोदो energy exchange ही नहीं हो रही तो की आओगी 0 ठीक है ना अगर ता मतलब देखो system देना system दा surrounding देना अपने कोई relation नहीं है तो अगर system दी delta s वदूगी तो टोटल भी वदूगी अगर कटूगी तो टोटल भी कटूगी ठीक है ना तो की surrounding देना अलता देखो change होई नहीं नहीं रहा surrounding देना अलता होई interact ही नहीं कर रहा तो अगर entropy of the system will increase ठीक है ना तो टोटल भी वदूगी और अगर system दी surrounding system दी entropy कटूगी तो टोटल भी decrease होगी यानि की total entropy will depend upon the entropy of the system only ठीक है ना अपा की कहना चानने है यानि की की दो system isolate होगा तो जो entropy change system दा होगा ओही entropy change total दा होगा कोगी surrounding देना अल उस दी कोई भी interaction नहीं है ठीक है ना ठीक है done बचे now होन अपने कोल second case ठीक है second case की है second case is की जदो अपना system isolated नहीं है यानि की जडी मैं एक्जाम्पल आ हो पर अपने start कीती सी है ठीक है जदो system isolate नहीं है ता यानि की हो energy exchange कर सकता है surrounding नहीं होगी ते energy exchange ओधी होगी from hotter to cooler body देखो जडी आहाँ ice दी टुकडी है water दा melting point किनना होंद है जीरो डिगरी यानि की जड़ा ice है और किनने temperature ते है 273 ती 1 अगर surrounding the temperature जीरो डिगरी तो जादा होगा ता heat यदर रूँ आओगी ते ice melt करना शुरू कर दू suppose अगर तुसी काओं की सार अगर बार दा temperature ice तो cut होगे यानि की बाहर temperature है suppose minus 5 the heat will flow from ice to the system and sorry ice to the surrounding and the ice will not melt मेरी का समयगे ना यानि की इकना एक पास से ता heat flow करूगी करूगी ना it will flow from the higher temperature वाली body to the lower temperature वाली body अगर system दा temperature surrounding ना जादा है ता system तो surrounding जाओगी और अगर surrounding दा जादा है ता surrounding तो the system जाओगी I hope एन अकता पन समझ आ रहे है ना now, होन देखो की होगा ता जिदो वो flow करूगी ठीक है ता एक चीज़ याद रखनी है बच्चे जड़ा अपाने point किता सी पंजमा point कि the total entropy of the universe always increases यानि कि जड़ा हाँ total delta S है यह हमेशा positive हाओगा positive in the sense 0 तो जादा क्योंकि अपा की कैके चल रहे है कि हमेशा entropy वद्धी है कदे भी कट दी नहीं याद रखना है बच्चे जड़ा आपा कहनने होने है न अच्छा starting विची अपाने कह से ना कि मतलब stability is directly inversely proportional to energy सबनु याद होगा ना है point कि जन्नी system दी energy जधा हुन दी है stability उनन ही cut हुन दी हैandy energy cut हुन दी है stability जधा तब entropy केके इस्च उल्टा हुन द है । जन्नी entropy जधा हुन दी है system मतल मतल्वल हुम्ण और जन्नी entropy कट होग उनना system कटी होगा यानि कि stability is directly proportional to entropy ठीप है वैसे भी, एक general rule of life है है, कि everyone in this world wants to be free, कोई भी इंसान है, चाहे कोई जानवर है, चाहे कोई बर्ड है, they all want to be free, कोई भी बंद के नहीं रहना चांदा, ठीक है? So entropy positive होगी, अगर freeness जादा होगी, तो system जादा stable होगा, now, सोहन तुसी देखो, कि suppose अपने coal, T is the system, the temperature, and surrounding the temperature is T surrounding, now, अगर system ने energy गेन करनी है, तो surrounding the temperature जादा होना चाहे है, ठीक है? जिदों जादा होगा, तो delta S for system किन्ना आजोगा? क्योंकि heat will flow from surrounding to the system, system heat gain करोगा, तो उस दी entropy होगी, plus Q upon temperature of the system, ठीक है? and similarly, delta S of surrounding की होगी negative, क्योंकि उसने heat कर दी, lose to the system, T of the surrounding, मेरी गाल समझाई के नहीं, system ने energy gain कर ली, surrounding ने energy lose कर ली, ठीक है न? तो system दी entropy change की है positive, surrounding दी entropy change की है negative, ठीक है? now, हुन दिखो, total entropy की है नहीं आई, so total entropy is equal to, entropy change of the system, plus entropy change of the surrounding, ठीक है न? entropy change दे नहीं आओगी न? system दे विच किन्ना चेंज आया थे, surrounding दे विच किन्ना चेंज आया? now, हुने आओगी, plus Q upon T of the system, minus Q upon temperature of the surrounding, ठीक है न? so अपने कोल, जेडा system दी सी, ओ positive सी, surrounding दी negative ता, एथे normally, बच्चे की गाया थे, सरा आंसर तो 0 आओगा, कोगी जननी heat ने gain कीतिया और नी heat ने lose कीतिया, तो दोनों बराबर होगे ता, इसली entropy change total किन्ना आओगा, 0, बच्चे 0 नहीं आओगा, कारण आओ temperature दी विच फरक है, system दा temperature काट हुन दा है, ते surrounding the temperatures जादा, जिदो system दा temperature काट है, ठीक है न? ता, आहाँ वली quantity, देखो न, नीचे वाला, की कहने नो, उसी नो, denominator, denominator, denominator एथे काट है, देखो, numerator दोना सेम है, बट denominator एथे काट, एथे जादा, तो आवली value जादा होगी, या value काट, तो उसी काट वाली value, जो काट वाली value, माइनस करोंगे, ता, answer will be greater than zero, यानि की positive, ठीक है, ता, देखो, की for a spontaneous process, तो की देखो, यह process कोई कर नी रिया, automatically heat absorb या lose होगी, automatically heat will travel from the hotter to the cooler body, ता, देखो, जेडी delta S है, that comes out to be positive, यानि की entropy एकी शो कर रहे है, की total entropy of the system, and the surroundings, मिलाके की आ रही है positive, यानि की हो की हो रही है, increase, ठीक है ना, तज़ दो entropy increase हो रही है, तेला मला system है जड़ा, यहां कहलो भी total system ते surrounding है, हो किदर हो जा रहे है ने, stability वाल, अपने ही कीता है ना, की for a system to be more stable, the entropy should increase, ता ज़े तो entropy increase कर रही है overall, positive जा रही है, that means अपना system है जड़ा हो, system अपना surrounding है जड़ी, total, हो stability वाल मूव कर रहे है, ठीक है ना, now, suppose अगर तुसी कहों कि दोना दा temperature अगर बराबर होंदा, हाना, suppose अपना system दा temperature is T1 surrounding T2, तो T1 is equal to T2, तो एथे बच्चे डेल्टा S किनना आजोगा, 0, क्यों, क्योंकि डेल्टा S की दे बराबर है, Q upon T system, plus Q upon T surrounding, so अगर दोनों ही बराबर होगे, तो अपने को result किनना आओगा, sorry, minus, ठीक है ना, तो अपने को result किनना आओगा, 0, जिदो result 0 आगया, तो अफकोर्स ना heat system तो surrounding बल जा रही है, ना ही surrounding तो system बल तो वैसे भी पता है कि जगर दोनोंगा temperature सेम है, अगर ice भी 0 है, तो surrounding भी 0 degree तो अफकोर्स, जिदो कोई थिंडा ते गरम ही नहीं, तो heat flow हो गयो ही नहीं, ठीक है ना, यानि कि आपना जेडा system है, it is in equilibrium with the surroundings, clear? और surrounding जेना आल, equilibrium ते है, ठीक है बचे? So, this is about the second law of thermodynamics, रजे, ठीक है रजे? So, after the second law, now we shall start off with the third law of thermodynamics, ठीक है? So, बचे देखो, हुन, third law of thermodynamics है, ओ अपनू की कहनद है, it states that, it states that, it states that, at absolute zero, absolute zero तो अपना मतलब की है, at absolute zero, मतलब temperature is equal to zero Kelvin, जदो zero Kelvin temperature होगा, the entropy of a perfectly crystalline substance is zero, ठीक है? एदा मतलब की है, कि कोई भी सब्स्टान्स है, जड़ा, ठीक है ना? ओ zero Kelvin ते, अपनी perfect ordered state देविच होगा, ठीक है? उदी entropy की होगी, बिल्कुल zero, उदेच कोई freeness या randomness नहीं होगी, ठीक है ना? आप तिन्नों लॉस नूँ एक बारी फिर रिवाइज करिये, ता देखो जड़ा, फोस्ट लॉस हीगा, thermodynamics दा, उन्हें आपनू दो टॉम्जनाल इंटर्ड्यूस कराता, डेल्टा H एंड डेल्टा E, जो सेकंड लॉस हीगा, उसने आपनू डेल्टा S देती, हुन जड़ा third law है, उसने आपनू देती, value of डेल्टा S at 0 Kelvin, ठीक है ना? कि 0 Kelvin ते, जड़ी change in entropy है, that is 0, ठीक है ना? Now, हुन अपने कोल कुछ values है, ठीक है ना? जस्ट कुछ theoretical चीजा, आप अप अफटा-फट revise कर दें हैं, have a look at page number 16, ठीक है, page number 16 दे विच, utility of third law, पहला point, entropy of graphite is greater than that of diamond, ठीक है ना? तदेखो बच्चे हुन अगर सोनू, normally कोई question पुछे, कि एक का अपने कोल diamond है, ठीक है? तए एक का अपने कोल graphite है, इना दुना विच ज़ादा stable कौन है? तब नाचरल है कि 100%, not even 99, 100% of the people will answer, कि सर, diamond is more stable, हना? क्योंकि अपने पता है, stable हुन दया है, हना, टोट नहीं सगदा, कोई काट नहीं कर सगदा हुसनू, तब diamond will be more stable. बट नहीं, अपना thermodynamics recording बोल दे है, कि graphite is more stable than diamond, क्योंकि उस दिए entropy ज़ादा हुन दी है, diamond ना हो, ठीक है ना? second point देखो, entropy of hydrogen is more than that of helium, this is due to translational, rotational and vibrational motion, helium only has a translational motion, यहले आपा आगे करांगे तुसी basically physics दे विच भी करांगे, third point, entropy in a family increases with molar mass, so जम्याप मिथेन तो इथेन, इथेन तो प्रोपेन, प्रोपेन तो ब्यूटेन जानने हैं, ता entropy increase कर दी जान दी है रहते, ठीक है ना? now, so एथो हुन अपना एक very important topic स्टार्ट होंदा है, जिसनों आपा बोल देया है, free energy, ठीक है? जिसनों आपा कहनने है, free energy, हुन बचे ज़रा कत्यानल, देखो, so हुन basically free energy है की, ठीक है ना? देखो, हुन अपने स्टार्ट किता सी चैप्टर, डेल्टा ए तो, कि आँ इंटर्नल एनर्जी, चेंज है system दी, फिर आपा एदे विच एक factor इंक्लूड करता, डेल्टा ए प्लस पी डेल्टा वी, मलब pressure volume वर्क इंक्लूड करता, अगर system expand होगा, तो हो, पी डेल्टा वी लूज करूगा, और अगर construct, अगर उस दे उपर वर्क होगा, तो पी डेल्टा वी गेन करूगा, तो डेल्टा एच बन गया ऐसी, होन अपां कहता की, डेल्टा एच दे विच्चों, कुछ एनर्जी, हीट, लूज हो जूगी, तो इंक्रीस दे एंट्रोपी, देको एंट्रोपी दा फॉर्मूला की सिगा, डेल्टा एस इस इक्वल तू, क्यू बाइटी, ता मैं हो, क्यू ते डेल्टा एस नू मुल्टि करता, तो एनर्जी आगी, क्यू, तो क्यू अमाउंट ओफ हीट, लूज होगी, तो इंक्रीस दे एंट्रोपी अफ दे सिस्टम, तो मैं डेल्टा एच चो सिप्ट्रेक्ट करती, तो एंड ते में एकोल बाच गी, डेल्टा जी, यानि की, इंटर्नल एनर्जी दे विच प तो मेरे कोल जडी उस्पॉल एनर्जी ओफ दे सिस्टम बाच गी, ओधल्टा जी बाच की, तो विचए ऐन वा आपा कहनने है गिब्स फ्री एनर्जी चेंज, घिब्स फ्री एनर्जी चेंज, akt टाना शी जे शी फे शी demand एक्पार दे की जडी मेरी उस्फुल energy change page number 16 it is a measure of net available energy for doing useful work समझगे ना कि useful कम करनली मेरे को ले net energy किननी बची होई है सो कीरे बराबर है total energy minus unavailable energy unavailable energy तो समझे दो ना क्योंकि जड़ी entropy नो increase current use होगी वो energy था available है नहीं जिद्धा की मैं से नों पहला करवाया सी देखो जड़ो मैं किसी solid नो liquid चे convert करूंगा तो जड़ी एथे energy use होगी उसनों तोड़न लई आपस बॉंड्स नो breakdown करन ली उता अपने को लवैलेबल है नी ठीक है ना तो energy अपने एथे count कर ली ठीक है तो लिखो out of the total energy a part of it is unavailable being the entropy हो गया number two कुछ यूज हो जान दी है to perform pressure volume work ते remaining is net available energy so g is equal to h minus t delta s तो since अपने क्या सिगा कि जो अपने e थी absolute value नहीं find out कर सकते तो आपा find out कर दें delta e similarly अपा find out कर दें delta h तो similarly अपा find out कर दें delta g तो page number 17 ते बिलकुल top ते देखो लिखया होए delta g is equal to delta h minus t delta s ठीक है so एथो तक बच्चे अपां रुकांगे so अपना final formula is delta g is equal to delta h minus t delta s ठीक है एक चीज़ों देखके कदे भी confuse नहीं होना अगर बुक दे विच उपर not लगे वे होना ठीक है इना not दा मतलब की हुंद है कि जेड़ी अपनी experiment है या reaction है या process है it is being done under standard conditions यानि की one atmospheric pressure and 25 degree centigrade यानि की room temperature ठीक है ना so अगर कोई भी process अपां follow कर रहे हैं under standard conditions of temperature and pressure ता उस time जेड़ी Gibbs energy change होएगी that is known as standard free energy change clear so this is our final equation जेड़ी आपाने third law दिनाल बना ली तेदी की utilization है आपा next lecture च करांगे ठीक है ना so एथो तक एक बार तुसी बचे चंगी तरह पढ़ लो ठीक है तिकाल आपा इस पार्ट नो further करके इदी utilization करके इस दिनाल related numericals करांगे ठीक है so till then keep studying and keep revising thank you vachay